Hello everyone, welcome back to own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर 55 विषय गणित कक्षा 10 हमारी डेट 28 दिसंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट में। हम पढ़ेंगे वृत्त की स्पर्श रेखाओं पर आधारित कुछ प्रश्न, ठीक है, उन्हीं की प्रैक्टिस हमें करनी है। उससे पहले रिक्त स्थान कुछ भरेंगे जिससे हमारे जो कंसेप्ट है वो क्लियर होंगे, रिवाइज होंगे, ठीक है। पहला है, वृत्त पर स्थित किसी बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा की संख्या कितनी होती है। ये वृत्त है, इस पे एक बिंदु है, इस पे कितनी स्पर्श रेखाएं जा सकती है, इससे एक ही जा सकती है। ऐसे जाएगी तो वो अंदर से जाएगी, है ना, इस पॉइंट से दोबारा से जाएगी, और अगर थोड़ा सा बाहर से जाएगी तो इस पॉइंट से जाएगी ही नहीं, है ना। तो एक बिंदु से एक ही स्पर्श रेखा जा सकती है, तो यहाँ से क्या आ जाएगा आपका आंसर एक, ठीक है। नेक्स्ट है, वृत्त की स्पर्श रेखा वृत्त को डैश बिंदु पर स्पर्श करती है। कौन से बिंदु पर? स्पर्श बिंदु पर, ठीक है ना, स्पर्श बिंदु पर स्पर्श करती है, ठीक है। नेक्स्ट है, वृत्त के बाहरी बिंदु से वृत्त पर बनी स्पर्श रेखाओं की लंबाई होती है। वृत्त के जो बाहर बिंदु बना हुआ है, मान लीजिए ये आपका बाहर वाला बिंदु, इससे जो इन वृत्त की स्पर्श रेखाओं की लंबाई है वो क्या होती है? बराबर होती है, ठीक है, क्या होती है? बराबर होती है। क्लियर? चलिए, हो गए पहले तीन क्वेश्चंस। आगे बढ़ते हैं हमारे एग्जाम्पल्स पे, उदाहरण पे। पहला उदाहरण है आपको दिया गया है कि दिए गए चित्र में जो आपका ट्रायंगल है ए सी बी, इसका परिमाप ज्ञात करना है आपको। जो पी सी है वो 28 सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो पी ए और यहाँ सॉरी, तो यहाँ से पी ए और ए आर, ठीक है, ये दोनों बराबर होंगे क्योंकि ए जो है आपका यहाँ से ए बिंदु से जो स्पर्श रेखा है पी ए और ए आर ये बराबर होंगे। उसके बाद जो बी है ये बी आर और बी क्यू हमारे पास बराबर होंगे, ठीक है। तो यहाँ से जो पी सी और हमें पता है पी सी और पी क्यू भी बराबर होंगे, स्पर्श रेखा से से है ये भी, ठीक है। तो अब हमें पी सी जो है वो 28 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो जो पी सी है वो किससे मिलकर बना है? पी ए और ए सी से मिलकर बना है, है ना। किससे मिलकर बना है? पी और ए सी से मिलकर बना है। जो पी ए है उसकी जगह ए आर लिख दूँ कि बराबर है, तो ए आर और ए और ए सी किसके बराबर होंगे? 28 के बराबर होंगे, क्योंकि ये दोनों मिलके 28 थे। अब मैं ये दोनों मिलके 28 लिख सकती हूँ क्योंकि ये और ये और ये बराबर है, है ना। इसी तरीके से जो क्यू सी है अट्ठाईस है, तो Q B plus B C से अट्ठाईस मिलकर बना है, तो क्यू बी की जगह क्यू आर लिख दूँ मैं, है ना, तो ये भी अट्ठाईस हो गया, तो ये अट्ठाईस हो गया, ये अट्ठाईस हो गया, पूरा त्रिभुज बन गया। तो अट्ठाईस प्लस अट्ठाईस कितना हो गया? छप्पन आ गया। तो छप्पन क्या है? इसका परिमाप है। क्लियर हो जाएगा। चलिए आगे है प्रश्न उदाहरण नंबर दो। सिद्ध करना है आपको कि किसी बाहर वाले बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच जो कोण बनता है, स्पर्श बिंदु को मिलाने पर रेखाखंड केंद्र द्वारा आंतरिक कोण का संपूरक होता है। मतलब कहने का मतलब ये कह रहा है जो दो कोण यहाँ पे ये और ये जो दोनों कोण बीच में बनते हैं, इनका जो योग है वो कितना होता है? 180 डिग्री होता है। ये आपको दिखाना है, ठीक है। तो हमें सिद्ध ये करना है, 180 होता है। अब देखो, अब क्योंकि वृत्त की जो त्रिज्या है और स्पर्श रेखा है स्पर्श बिंदु पर लंब बनाती है, ये नब्बे है, ये भी नब्बे है, ये दोनों हमें एक सौ अस्सी दिखानी है। तो देखो जो चारों है आपके पास, चारों भुजाओं का योग, चारों कोणों का योग 360 होता है चतुर्भुज में, तो हमने यहाँ पे लिख दिया।
अब ये और ये नब्बे है तो हमने लिख दिया नब्बे प्लस नब्बे, और ये और ये हमें पता नहीं है, ठीक है। तो नब्बे प्लस नब्बे एक सौ अस्सी, उधर जाके माइनस में हो जाएगा, तीन सौ साठ माइनस एक सौ अस्सी एक सौ अस्सी ही होता है। तो इनका जो योग है वो क्या रह गया, एक सौ अस्सी रह गया। ये हमें सिद्ध करना था, ठीक है। आगे है तीन, उदाहरण नंबर तीन, दिए गए चित्र में डी ओ बी जो है, डी ओ बी जो है और ओ डी सी है, ओ डी सी, एक मिनट, डी ओ बी है और जो ओ डी सी है ये है, ठीक है। तो यहाँ से इनका मान आपको ज्ञात करना है, D O B, D O B है और डी ए बी है, ठीक है, डी ए बी है। ये क्या होंगे आपके, 180 होंगे, संपूरक कोण होंगे। तो ये एक चालीस है, ये कितना होगा, एक सौ अस्सी माइनस चालीस कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस हो जाएगा। अब ये पूरा 360 होता है, इसमें से ये 140 है तो ये बाहर वाला कितना बच गया, 360 माइनस में 140, दो सौ बीस बच गया। अब ये 220 है, ये निकल गया। अब मैं देखो यहाँ पे ये चतुर्भुज लेना चाहती हूँ, चतुर्भुज में चारों का योग 360 करके फिर मैं इसको निकाल लूँगी, ठीक है। तो ये तो निकल चुका है। अब ये देखो, ये आपकी त्रिज्या है, ये आपकी त्रिज्या है, ये आपका स्पर्श रेखा है, तो ये नब्बे डिग्री का कोण बनाएगा। ये पूरा नब्बे है लेकिन ये सेवेंटी फाइव दिया हुआ है, तो नब्बे माइनस सेवेंटी फाइव बचा वो क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। तो ये मेरे पास पंद्रह हो जाएगा। ये दो सौ बीस है, ये हमारे पास पंद्रह है, ये बताओ क्या होगा। अब देखो ये एक सौ चालीस है, ये एक सौ चालीस है, तो ये कितना होगा, सत्तर होगा, है ना। क्यों होगा, क्योंकि डी ओ बी केंद्र पर बी बी सी डी जो कोण है वृत्त के शेष भाग का समान चाप द्वारा आंतरिक कोण है, ठीक है। तो ये इसका आधा हो जाएगा, ठीक है, ये इसका डबल होता है ना ये, तो ये एक सौ चालीस से कितना हो जाएगा, ये सत्तर हो जाएगा। अब देखो हमें चारों में से तीन पता है, ये दो सौ बीस है, ये पंद्रह है, ये सत्तर है, ये निकालना है। तो चारों का योग तीन सौ साठ होता है, एक हमें निकालना, आराम से निकाल सकते हैं, इन तीनों को जोड़ दो और तीन सौ साठ में से माइनस कर दो, पचपन जो बचा वो ये है, ठीक है। ये हो गया उदाहरण नंबर तीन। अब बढ़ते हैं हमारे एक प्रश्न उत्तर पे। तो आज की वर्कशीट में आपको ये चार प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, चित्र में सी, सी वृत्त का केंद्र है, ठीक है, ये क्या है, ये वृत्त का केंद्र है, और एम का मान ज्ञात आपको करना है, ठीक है, आपको एम ज्ञात करना है, ये एम है, ये थ्री एम है, ठीक है। सो यहाँ से क्या होगा, देखो ये थ्री एम है और ये आपका एम हो जाएगा। तो अब देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या करना पड़ेगा हमें, एक मिनट, ये देखो अब ये हमें पता है जो चतुर्भुज है इनके चारों जो कोण है उनका योग कितना होता है, 360 डिग्री होता है, ठीक है, 360 होता है। तो ये 90 है, ये भी आपके पास 90 है, ठीक है, ये m प्लस थ्री एम है, तो सबकी वैल्यूज आपने रख दी। ये 90 क्यों आया, क्योंकि जो त्रिज्या है और वो स्पर्श रेखा के साथ क्या बनाती है, हमारा 90 डिग्री का कोण बनाती है, ठीक है। तो 90 प्लस नब्बे एक सौ अस्सी होते हैं, एम प्लस थ्री एम कितना हो जाएगा, चार एम हो जाएगा। तीन सौ साठ में से तीन सौ साठ में से एक सौ अस्सी माइनस करेंगे कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री। तो चार एम एक सौ अस्सी के बराबर है, एम किसके बराबर होगा, पैंतालीस के बराबर होगा, ठीक है। एम की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी थी। हो गया पहला प्रश्न। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर दो पे। दूसरा प्रश्न है, दिए गए चित्र के लिए x का मान ज्ञात कीजिए जहां J वृत्त का केंद्र है। देखो ये आपका वृत्त है, ये आपका J है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, x की वैल्यू निकालनी है। ये क्या आपकी जो स्पर्श रेखाएं हैं ये दोनों बराबर होंगी, तो इसी से हमें क्वेश्चन निकालना है। क्या क्वेश्चन है, देखो क्या करना है, जो जी एच है वो जी आई के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि वृत्त की बाहरी केंद्र के वृत्त पर बनी स्पर्श रेखाओं की लंबाई समान होती है। तो यहाँ से ये और ये बराबर हो गई, मतलब एक्स प्लस दस किसके बराबर हो गया, दो एक्स माइनस वन के बराबर हो गया। तो ये क्या हो जाएगा, टेन प्लस वन हो गया, ठीक है, टेन प्लस वन हो गया। और सॉरी कैसे हो गया, ये वन है इधर आके प्लस में हो गया, एक्स इधर आके माइनस में हो गया, two x minus x x होता है, और टेन प्लस वन इलेवन हो गया, x is equal to eleven, x हमें निकालना था, ठीक है, हो गया क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर तीन है, थर्ड क्वेश्चन देखो, छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं एक दूसरे के साथ 120 डिग्री का कोण बनाती हैं। सिद्ध कीजिए कि स्पर्श रेखाओं की जो लंबाई है दो रूट तीन सेंटीमीटर है, ठीक है। कैसे, बहुत ईजी है, ये देखो, तो यहाँ से देखो जो ओ बी है वो ओ, ओ ए और जो ओ बी है वो कितना होगा, छः सेंटीमीटर होगा, ठीक है। और जो ओ ए पी है, ओ ए पी है और ओ पी ए, ये कितना है, ओ ए पी कितना है आपके पास, नब्बे डिग्री है। और ओ पी ए, एक मिनट, ओ पी ए है, ठीक है, और ओ पी बी है, ये क्या है, ये पूरा आपके पास 120 है, ये आधे आधे हो जाएंगे, 120 का आधा कर दो, 60 डिग्री हो गया, ठीक है। अब देखो यहाँ से P O A, P O A और पी ओ बी, ये कितना है आपके पास, ये थर्टी, इसकी ज़रूरत नहीं थी वैसे, थर्टी थर्टी हो जाएंगी। अब देखो टेंजेंट सिक्सटी क्या होगा, टेंजेंट क्या होता है आपका, लंब बटे में, हाँ, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है, लंब बटे में आधार होता है। लंब क्या है आपके पास, ये है, आधार ये है, ये कितना है हमारे पास, ये छः है, ये कितना है हमारे पास, पी ए हमें निकालना है, ठीक है। और टेंजेंट सिक्सटी रूट थ्री होता है, तो पी ए ऊपर चला जाएगा, रूट थर्टी नीचे आ जाएगा, तो पी ए क्या हो जाएगा, छः बटे रूट तीन, छः को मैं लिख सकती हूँ दो गुना में तीन, तीन को लिख सकती हूँ रूट तीन गुना में रूट तीन, तो रूट तीन से रूट तीन कट गया, क्या आ गया, दो रूट तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो पी ए क्या हो गया, दो रूट तीन सेंटीमीटर आया है, जो पी ए है वो पी बी के बराबर है, तो दोनों कितने आए हैं, दो रूट तीन सेंटीमीटर, यही हमसे पूछा गया था, ठीक है। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार क्या है, एक वृत्त ये आपको दिया हुआ है, त्रिभुज है डी ई एफ, इसकी भुजा ई एफ को बिंदु पी पर और भुजाओं डी ई और डी एफ को बढ़ाने पर क्रमशः बिंदु क्यू तथा आर को स्पर्श करती है। तो आपको सिद्ध करना है कि जो डी क्यू है वो क्या है, आधा गुना है ट्रायंगल डी ई एफ का, ठीक है। देखो कैसे करेंगे, देखो जो ट्रायंगल डी ई एफ का जो परिमाप है, एक मिनट एक मिनट, चलिए अब देखो जो ट्रायंगल डी ई एफ का जो परिमाप है, ये इसका परिमाप है क्या होगा, D E plus D R plus E F, यही होगा। अब जो ई एफ है, ई एफ को मैं लिख सकती हूँ E P plus F P लिख सकती हूँ। अब इसमें से भी जो ई पी है वो ई क्यू के बराबर है, जो एफ पी एफ आर के बराबर है, है ना। अब यहाँ से त्रिभुज डी ई एफ का मैं परिमाप देखूँ तो इनको मैं क्या करूँगी, इनका सम होगा डी ई plus D F plus में E P plus F P लिख सकती हूँ ना। अब यहाँ पे जो ई पी है वो ई क्यू के इक्वल है और जो एफ़ पी है वो एफ़ आर के इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ से डी ई और ई क्यू मिलकर क्या बन गया, डी क्यू बन गया। और यहाँ से डी एफ़ और एफ़ आर मिलकर क्या बन गया, आपका डी आर बन गया, ठीक है। तो D Q plus D R बन गया यहाँ से। अब देखो, अब D Q is equal to D R है, तो यहाँ से एक minute, D Q is equals to D R आपको गिवन है। तो ट्रायंगल जो डी ई एफ है इसका परिमाप देखो, D Q plus D R, ठीक है। तो D Q plus D R ये दोनों बराबर होंगे, D Q plus D Q हो जाएगा, दो क्यू होंगे ये इक्वल। एक मिनट यहाँ पे लिख लेना, ये देखिए, ठीक है। तो डी क्यू है जो वो डी आर की इक्वल होगी क्योंकि वृत्त के बाहरी बिंदु से वृत्त पर बनी स्पर्श रेखाओं की लंबाई समान होती है। तो यहाँ से देखो त्रिभुज डी ई एफ जो है, डी ई एफ जो है इसका परिमाप क्या होगा, D Q plus D R है ना, ये हमने भी निकाला था। तो यहाँ से डी आर को इक्वल रख दिया, D Q plus D Q two times of D Q हो गया। तो ये दो है उधर ऊपर गुना में नीचे आके डिवाइड में हो जाएगा, तो डी एफ का परिमाप आधा हो जाएगा, ठीक है ना। सॉरी यहाँ पे ये टू कट कर लो, इधर भी मैंने टू लिख दिया, ठीक है ना, अब ठीक है, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रश्न नंबर चार। तो ये चार प्रश्न आज आपकी वर्कशीट में दिए गए थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.